हेलो फ्रेंड्स, तो आज एक बार फिर हम लोग अपने class GS 360 degree classes में सामाजिक विज्ञान और सामाजिक अध्ययन का सेट लेके फिर से हाजिर हुए हैं। और चलिए हम लोग आज से जो थर्टी क्वेश्चन का जो सीरीज चल रहा था, आज से हम लोग इसको सिक्सटी क्वेश्चन करने लेकर चलेंगे, ठीक है, जो कि बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है और एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही फ्रूटफुल है। तो चलिए बिना समय गंवाए हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं और जहाँ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत होगी वहाँ वहाँ पे एक्सप्लेन किया जाएगा और जहाँ जहाँ पे वन लाइनर करके निकलने की ज़रूरत है वहाँ पे वन लाइनर के रूप में निकला जाएगा, ठीक है। तो देखिए 1937 के चुनाव में कांग्रेस द्वारा बहुमत प्राप्त प्रांतों की संख्या है, ठीक है, कितने <clears throat> सॉरी कितने प्रांतों में कांग्रेस बहुमत प्राप्त किया था, यानी फुल बहुमत के साथ में अपना सरकार बनाई थी कांग्रेस, ठीक है। तो ये आपका कितना है, पाँच में, ठीक है, पाँच राज्यों में ये ये पूरा का पूरा बहुमत में अपना बनाया था, ठीक है। आगे क्या है, वह प्रांत जहां 1937 के आम चुनाव के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी सरकार नहीं बनाई थी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे नहीं लगा दिया है। कहाँ पे अपना चुनाव जीतने के बाद वहाँ पे अपना सरकार नहीं बनाई थी, ठीक है। तो देखिए आपका ये कहाँ पे होगा, आपका पंजाब में है, ठीक है, सॉरी सॉरी यहाँ पे आपका बंगाल, ठीक है, कहाँ पे नहीं बनाए थे तो ये बंगाल में, बंगाल में अपना सरकार कांग्रेस नहीं बनाई थी, ठीक है, बाकी जगह पे अपना बनाई थी सरकार, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखिए निम्न में से किस एक प्रदेश में 1935 के अधिनियम के अंतर्गत कांग्रेस की मंत्री परिषद का गठन नहीं हुआ था। 1935 के अधिनियम के अंतर्गत, याद रखिएगा जो 1937 का चुनाव हुआ था वो 1935 के अधिनियम के अंतर्गत हुआ था, ठीक है। तो कहाँ पे, पंजाब में, यहाँ पे नहीं हुआ था, पंजाब में, बंगाल में, ये सब में नहीं हुआ था, ठीक है। देखिए 1935 के अधिनियम के उपरांत 1937 में हुए चुनावों में गठित कांग्रेस मंत्रिमंडलों का कार्यकाल कितना था, कितना दिन था बताइए, कितना माह, तो ये आपका 28 माह था, ठीक है, 28 माह। इसके द्वितीय विश्व युद्ध में बिना कांग्रेस के अनुमति का ब्रिटेन द्वारा भारत को भी द्वितीय विश्व युद्ध में झोंक देने की वजह से कांग्रेस का जो मंत्रिमंडल था वो पूरा तरीका से इस्तीफा दे दिया था, ठीक है। देखिए अपनी किस कार्यकारिणी कमेटी में कांग्रेस ने भूस्वामित्व को समाप्त करने की नीति अपनाई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। भूस्वामित्व की को समाप्त करने, यानी कि जो आपका जमींदारी प्रथा था उसको समाप्त करने के लिए कब कब नीति अपनाई थी, बताइए आप लोग। देखिए कार्यकारिणी समिति आपका उन्नीस सौ सैंतीस में, ठीक है, कार्यकारिणी कमेटी उन्नीस सौ सैंतीस में भूस्वामित्व को समाप्त करने की नीति अपनाई थी कांग्रेस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन में। देखिए क्या बोल रहा है, उन्नीस सौ सैंतीस के चुनाव के पश्चात यूपी, कहाँ, यूपी में गठित मंत्रिमंडल में किसको वित्त विभाग सौंपा गया था? किसको वित्त विभाग सौंपा गया था, बताइए। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा आपका रफ़ी अहमद किदवई को। किसको? रफ़ी अहमद किदवई को, ठीक है। 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए, कौन हुए थे? 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे, बताइए कौन हुए थे? सुभाष चंद्र बोस। कौन हुए थे? सुभाष चंद्र बोस। अब ये कौन सा अधिवेशन था बताइए? हरिपुरा था क्वेश्चन मार्क। ये आप लोग को कमेंट बताना है कि हरिपुरा था या कोई और था, बताइए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की थी, बताइए किसने की थी? देखिए यहीं पे हो गया आपका सुभाष चंद्र बोस, यहीं पे बता दिया, ठीक है। तो हरिपुरा अधिवेशन का अध्यक्ष कौन थे? सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। हरिपुरा जहां राज, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन 1938 में सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में हुई, वह निम्नांकित किस राज्य में है? हरिपुरा कहाँ है बताइए, हरिपुरा कहाँ है? हरिपुरा आपका गुजरात में है। कहाँ? गुजरात में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की त्रिपुरी सम्मेलन में वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस के अध्यक्ष चुना गया। यह त्रिपुरी कहाँ है बताइए? त्रिपुरी कहाँ है? त्रिपुरी आपका जबलपुर में है। जबलपुर कहाँ है? छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। तो आप लोग हरिपुरा याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हरिपुरा में भी कौन जीता था? सुभाष चंद्र बोस। और ये त्रिपुरी सम्मेलन उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था, यानी कि री इलेक्टेड हुए थे। लेकिन गांधी जी के हस्तक्षेप की वजह से आपका इनको सुभाष चंद्र बोस को अध्यक्षता छोड़नी पड़ी थी। कहाँ है? जबलपुर। त्रिपुरी कहाँ है? जबलपुर में। आगे क्या बोल रहा है? निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस दूसरी बार अध्यक्ष चुने गए थे? देखिए यहाँ पे आप लोग को अभी जस्ट आप लोग को पता है, त्रिपुरी अधिवेशन में।
ठीक है, देखिए निम्नलिखित में से क्या, निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव में सुभाष चंद्र बोस ने पट्टाभी सीतारमैया को पराजित किया था? पट्टाभी सीतारमैया को पराजित किया था किसमें? देखिए यही त्रिपुरी अधिवेशन उन्नीस सौ उनचालीस में। और जब पट्टाभी सीतारमैया जब हारे थे तो यही गांधी जी बोले थे ये मेरा व्यक्तिगत हार है। ठीक है, तो फिर गांधी जी के दबाव में आकर सुभाष चंद्र बोस को त्यागपत्र देना पड़ा था। ठीक है, उसी तरीके से बोला गया है सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र, देखिए बोले त्यागपत्र दे दिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन बना था? बताइए कौन बना था? तो फिर सीता पट्टाभी सीतारमैया बने? नहीं, ये नहीं बने थे। तो फिर किसको बनाया गया था? राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। ठीक है, अभी गांधी जी के जीत पे। आगे क्या है, वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस को छोड़ने के पश्चात सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, कौन? तो ये फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किए थे। किसका? फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किए थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। देखिए सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किस वर्ष की थी, कब किए थे बताइए? वही त्रिपुरी अधिवेशन में और त्यागपत्र देने के बाद तुरंत से आपका ये उन्नीस सौ उनचालीस में ही तुरंत से फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। ठीक है, आगे क्या बोला, जनसंख्या 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है? बताइए किसका सर्वाधिक है इन राज्यों में? तो बिहार का है, कितना है? 1103। ठीक है, 1103 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ये आप लोग रीचेक कर सकते हैं। ठीक है, छत्तीसगढ़ के किस जिले में आदिवासी जनसंख्या का प्रतिशत सबसे अधिक है? छत्तीसगढ़ में आदिवासी जनसंख्या, ठीक है, तो ये दंतेवाड़ा है। दंतेवाड़ा का नाम आप लोग सुने होंगे, हमेशा न्यूज में रहता है, किसके लिए? नक्सली गतिविधि के लिए। ठीक है, तो ये याद रखेंगे आप लोग। ये क्या बोल रहा है, सूची वन को सूची दो में सुमेलित कीजिए, सूचियों के नीचे दिए गए कूट उपयोग करके सही उत्तर चुने। ठीक है, देखिए सर्वाधिक शहरीकृत राज्य कौन सा है? 2011 का ये सेंसस से क्वेश्चन है। ठीक है, तो सर्वाधिक शहरीकृत राज्य कौन सा है? तो ये आपका हो गया यहाँ पे तमिलनाडु। तो फोर फोर किस में है? फोर फोर किसमें है बताइए, यानी कि आपका टू में है, और ये यानी ए का फोर, यानी कि फर्स्ट एंड थर्ड खत्म हो गया। ठीक है, अब यहाँ से एलिमिनेशन, अगर आप आगे नहीं भी जानते हैं तो यहाँ से फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन का चांस बनता है। देखिए अधिकतर शहरी आबादी वाला राज्य, देखिए सर्वाधिक शहरीकृत राज्य, अब अधिकतम शहरी आबादी वाला राज्य, ठीक है, कौन सा है?
तो इसका तीन हो गया, यानी कि आपका इसका महाराष्ट्र, ठीक है, शहरी आबादी, यानी कि यहाँ तक दोनों सेम चल रहा है। अब आपको सी, जो सी ऑप्शन है वो आपका डिसाइडिंग फैक्टर होगा। अधिकतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य बताइए कौन सा है? सी का आंसर क्या होगा? सी का दिल्ली, सबसे ज़्यादा घनत्व दिल्ली में है, तो हो गया आपका आंसर इसका फोर, ठीक है, यानी कि ए का ए हो गया, इसका आपका महाराष्ट्र बी हो गया, दिल्ली सी हो गया, अरुणाचल प्रदेश डी हो गया, ठीक है, तो इस तरीके से आंसर हुआ, ठीक है। छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक जनसंख्या किस आदिवासी समूह की है? देखिए कहाँ का बात कर रहा है, छत्तीसगढ़, तो छत्तीसगढ़ में गोंड जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, ठीक है। हाँ, दक्षिण एशिया में वृद्ध जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत वाला देश कौन है? दक्षिण एशिया में वृद्ध जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत वाला देश कौन है? दक्षिण एशिया में वृद्ध जनसंख्या का बताइए। अपना देश भारत, अपना भारत महान, ठीक है। 2011 की जनसंख्या के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? 2011 की जनसंख्या के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? उत्तर प्रदेश में, ठीक है। किसका होगा आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं आपका गाजियाबाद। क्या क्यों क्यों? क्योंकि यहाँ पे नोएडा दिल्ली के पास है, इसलिए जनसंख्या घनत्व ज़्यादा होगा, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है आपका कि देखिए जिला जनसंख्या, ठीक है, बिलासपुर बीजापुर ये आपका ज़रूरत का नहीं है, ठीक है, ये सेट में दो क्वेश्चन फंसाने के लिए ऐसा डालता है, ठीक है। देश का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? ठीक है, देश में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है बताइए। जिला का पूछ दिया है, थाने, कौन सा? थाने, जिला का पूछा थाने। निम्नलिखित देशांतरों में कौन सी भारत की प्रमाणिक मध्याह्न रेखा स्टैंडर्ड मेरिडियन कहलाती है? ठीक है, स्टैंडर्ड मेरिडियन कहलाती है। देखिए आपका साढ़े बिरासी डिग्री ईस्ट, ठीक है, भारत की, ठीक है। ये कैसे होता है, जैसे जीरो डिग्री देशांतर से जब आप पूर्व की तरफ जाते हैं तो ये प्लस में चला जाता है, और जब पश्चिम में जाते हैं तो आपका ये आपका माइनस में चला जाता है। तो यहाँ से लेके आपका मान के चलिए भारत यहाँ पे है तो एक सौ सॉरी बेरासी पॉइंट थर्टी डिग्री ईस्ट है। अब इसी को जब डिवाइड कीजिएगा आप तो आपका साढ़े पाँच घंटा हो जाता है, ठीक है। ये कैसे निकलता है ये आप लोग को बता दिया जाएगा, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, रेड क्लाइव रेड क्लिफ लाइन सीमा निर्धारित करती है क्या, किसका बताइए, भारत और पाकिस्तान के बीच, ठीक है, भारत और पाकिस्तान के बीच। आगे क्या है आपका, देखिए निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, ठीक है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। देखिए कार्डमम, कार्डमम कहाँ है, कोरोमंडल की पहाड़ियाँ है, कौन सा सही सुमेलित पूछ रहा है, ठीक है। कैमूर पहाड़ियाँ, जो कैमूर की पहाड़ियाँ हैं वो कोंकण तट के पास है, बताइए कैमूर की पहाड़ियाँ कोंकण तट पाट है, पास है, तो दो गलत, तो दो दो जिसमें ये हो गया, ये गलत हो गया, यानी दो इसमें हो गया। एलिमिनेशन थ्योरी पे आपका कौन सा आंसर हो जाएगा इसका, थ्री एंड फोर, लेकिन ऐसे भी मिला लीजिए आप। महादेव पहाड़ियाँ मध्य भारत में है, मिकिर पहाड़ियाँ पूर्वोत्तर भारत में है, ठीक है, यानी कि थ्री एंड फोर आपका आंसर हुआ। इसमें कैमूर पहाड़ियाँ जैसे ही आपको दिखे, कैमूर कहाँ है बताइए, बिहार में, तो जैसे ही पता चला आप कोंकण देख जान ही रहे कहाँ है कोंकण तट आपका, आपका नीचे चले जाइए, हम्म, आपका साउथ में चले जाइए, कर्नाटक केरला के पास चले जाइए तो कोंकण तट मिलेगा आपको, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित हिमालय की हम हिमालय की पहाड़ी श्रृंखला में ऊंचाई के साथ साथ निम्न कारणों से वनस्पति में परिवर्तन आता है, बताइए किस चीज में। देखिए तापमान में गिरावट तो होगा, डेफिनेटली परिवर्तन आएगा। वर्षा में बदलाव डेफिनेटली परिवर्तन आएगा, ठीक है। उसी तरीका से तेज हवा, उससे भी, यानी कि मिट्टी का अनुपजाऊपन होना, ठीक है। तो हिमालय की पहाड़ी श्रृंखला में ऊंचाई के साथ साथ निम्न कारणों से वनस्पति में परिवर्तन आता है। और हिमालय में, में देखिए कि आपका जितने भी वर्ल्ड के जितने भी फॉरेस्ट पाए जाते हैं मैक्सिमम आपको मतलब कि 99% आपको यहाँ मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा वन टू एंड फोर। बताइए नाथुला दर्रा कहाँ पे है, बताइए नाथुला दर्रा कहाँ है, आपका सिक्किम में है, ठीक है। कहाँ है, सिक्किम में। सिक्किम में एक और दर्रा बहुत फेमस है, बताइए आप लोग कमेंट बॉक्स में, ठीक है। निम्नलिखित में से किन में प्रवाल भित्तियां, प्रवाल भित्तियां हैं, प्रवाल भित्तियां कहाँ कहाँ है, देखिए बताइए इसमें कहाँ कहाँ है।
तो अगर आपको सुंदरबन को हटा दिया जाए तो कौन सा आंसर हो जाएगा? ये ये कट गया, फोर फोर यानी कि टू एंड फोर कट गया। मन्नार की खाड़ी है तो थ्री थ्री दोनों में आ गया। कच्छ की खाड़ी है, ठीक है, तो कच्छ की खाड़ी में भी आपका देखने को मिलेगा, यानी दो आ गया, यानी कि आपका आंसर ए आ गया, यानी कि अंडमान निकोबार में भी है, ठीक है। कोरल रीफ, ठीक है, कोरल रीफ क्या होता है उसके बारे में हम लोग डिटेल में वीडियो में जानेंगे, ठीक है। कुछ समुद्री जीव होते हैं, ठीक है। देखिए निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? क्या बोल रहा है? सुमेलित नहीं है, बताइए कौन सुमेलित नहीं है? अभी जस्ट बताया आपको नाथुला कहाँ है, तो सिक्किम में है, ठीक है। तो आपका कौन सा हो जाएगा इसमें? दो गलत हो गया। तो आपका लिपुलेख कहाँ है? उत्तराखंड में। रोहतांग कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। पालघाट कहाँ है? केरल में। पालघाट, भोरघाट, ठीक है। और एक और कौन सा है? थालघाट, ठीक है। थालघाट कहाँ है बताइए? थालघाट महाराष्ट्र में, पालघाट भोरघाट केरल, केरल में, ठीक है। भारत के महान्यायवादी को कैसे नियुक्त किया जाता है? भारत के महान्यायवादी को कैसे नियुक्त किया जाता है बताइए? राष्ट्रपति के द्वारा, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत एक कार्य पे कार्य करते हैं। निर्वाचन आयुक्त को हटाया जा सकता है। देखिए क्या बोल रहा है यहाँ पे, निर्वाचन आयुक्त बोल रहा है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त नहीं बोल रहा है। तो निर्वाचन आयुक्त को मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पे आपका राष्ट्रपति हटाते हैं। लेकिन अगर मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाने का बात आया तो ये सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं उनको हटाने की जो विधि होता है यानी इम्पीचमेंट, ठीक है, तो उसी के आधार पे उसको हटाया जाता है, ठीक है। आगे क्या बता रहा है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। राष्ट्रपति भारत सरकार का कार्य अधिक सावधानी पूर्वक किए जाने के लिए और मंत्रियों में उक्त कार्य के लिए आवंटन के नियम नियम बनाएगा, ठीक है। चलिए पहला सही है। भारत सरकार की समस्त कार्यपालक कार्रवाइयाँ प्रधानमंत्री के नाम से की हुई जाएंगी, नहीं, प्रधानमंत्री नहीं, राष्ट्रपति के नाम से होगा। तो ये कौन सा इसका आंसर वन हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग इम्पीचमेंट, देखिए इम्पीचमेंट वर्ड सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। राष्ट्रपति इम्पीचमेंट महाभियोग चलाने के लिए कम से कम कितने दिन पूर्व की सूचना देनी होती है? तो फोर्टीन डेज का। कितना दिन? Fourteen days. आनुपातिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था निर्वाचन क्रिया प्रणाली के रूप में सुनिश्चित करती है। क्या करती है? बहुमत के शासन को। किसको? बहुमत के शासन को।
आगे, राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्य कितने सदस्यों को नामित कर सकता है यदि वह इस राय का कि लोकसभा में समुदाय का पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है? तो इसमें दो है, ठीक है। लेकिन अब ये प्रोविजन, अब ये प्रोविजन जो है आपका खत्म कर दिया गया है, ठीक है। अब आप लोग को ये बताना है कि 104 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है या कोई और है जिसमें कि आंग्ल भारतीयों को ख़त्म कर दिया गया, ठीक है। आंग्ल भारतीय सीट को जो चुनाव होता था उसको ख़त्म कर दिया गया है। तो अब आप लोग को ये बताना है भारत का उपराष्ट्रपति, ठीक है, भारत का उपराष्ट्रपति क्या है? भारत का द्वितीय उच्चतम अधिकार पदा, पदाधारी है, ठीक है, डिग्नेटरी है। उपराष्ट्रपति के पास अपने पद से जुड़ा कोई औपचारिक कार्य नहीं है, नहीं है, ध्यान रखिएगा। राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसका कार्य करता है, ठीक है। एंड फोर क्या होगा आपका? राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है यदि राष्ट्रपति त्यागपत्र देता है या पदच्युत किया जाता है तो उसकी मृत्यु या उसकी मृत्यु हो जाती है। हाँ, सभी में करेगा, यानी कि इसका चारों आंसर होगा आपका, ठीक है। तो इसको आप लोग देख लेंगे। भारतीय संसद की लोक लेखा समिति पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के अध्यक्ष को कौन मनोनीत करता है? बताइए कौन मनोनीत करता है? संसदीय समिति, ठीक है। देखिए क्या बोल रहा है, लोक लेखा समिति है, तो लोक लेखा समिति के कौन सा हो जाएगा? लोकसभा अध्यक्ष करता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी एक सबसे बड़ी संसदीय समिति है? कौन है? निम्नलिखित में से कौन सी एक सबसे बड़ी संसदीय समिति है? बताइए। प्राकलन समिति, टोटल थर्टी मेंबर होते हैं इसमें। कितना? टोटल थर्टी मेंबर, और सभी के सभी लोकसभा से होते हैं, ठीक है। लोक लेखा समिति में कितना होते हैं आपका? ट्वेंटी टू होते हैं, ठीक है। इसको आप लोग क्रॉस चेक कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। संघ लोक सेवा आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसको सौंपता है? तो ये आपका राष्ट्रपति को सौंपता है। संघ लोक सेवा आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसको सौंपता है? राष्ट्रपति को। केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने के, करने की भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति किसके अंतर्गत है? केंद्र और राज्यों के बीच, याद रखिएगा, केंद्र और राज्यों के बीच, ठीक है। तो आपका ये हो गया मूल अधिकारिता के अंतर्गत आता है, ठीक है, मूल अधिकारिता के अंतर्गत आता है।
केंद्र सरकार तथा राज्यों के मध्य आर्थिक संबंधों की विवेचना की गई, ठीक है, केंद्र सरकार तथा राज्यों के मध्य आर्थिक संबंधों की विवेचना की गई है। थर्टी टू का कौन सा है बताइए? केंद्र सरकार और राज्य मध्य आर्थिक संबंधों का, तो आर्टिकल 268 एंड 281 के अंतर्गत, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा एक राज्य सरकार को ग्राम पंचायतों को संगठित करने के लिए निर्देशित निर्देशित करता है? आर्टिकल 40 जान ही रहे हैं आप लोग, आर्टिकल 40, ठीक है। बताइए निम्नलिखित में, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी एक समिति पंचायती राज संस्था से संबंधित नहीं है? नहीं है, बताइए, बताइए कौन सी नहीं है। देखिए, बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, एल एम सिंघवी समिति, ठीक है, बी पी एन राव समिति, इसका नहीं आंसर होगा, बाकी तीनों सही है, ठीक है। चलिए, हमारे संविधान में किस भाग में तीन सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है? ठीक है, तो आपका हो गया भाग नाइन, ठीक है। भारत की कुल जनसंख्या कितनी है बताइए? भारत की कुल जनसंख्या कितनी है? बस एक अरब इक्कीस करोड़ याद रखिएगा, अब तो 130 करोड़ से ऊपर होने वाला है, ठीक है। जन जनगणना 2011 के अनुसार भारत में जनसंख्या का घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर कितना है बताइए, कितना है? तो तीन सौ बेरासी वर्ग किलोमीटर, सॉरी तीन सौ बेरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। आगे क्या है, भारत की जनगणना 2011 के अनंतिम आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सर्वाधिक जनसंख्या वाला है? ठीक है, बताइए इन चारों में से सर्वाधिक जनसंख्या वाला कौन सा है? तो जान ही रहे हैं भारत में सबसे ज्यादा कौन है, उत्तर प्रदेश, ठीक है। आगे का क्वेश्चन क्या बोल रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के 29 राज्यों, दिल्ली, पांडिचेरी उनमें सम्मिलित नहीं है, में गोवा का क्षेत्रफल सबसे कम है, ठीक है। अब बताइए गोवा का है या सिक्किम का है, जल्दी से आप लोग सोचिए। पांडिचेरी राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली तथा अन्य संघ राज्यों में से लक्षद्वीप की साक्षरता दर सबसे अधिक है, ठीक है। बताइए भारत के भारत के 29 राज्यों दिल्ली, पांडिचेरी उनमें सम्मिलित नहीं है। उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक जनसंख्या महाराष्ट्र की है, तो हाँ इसका तीनों सही हो जाएगा आपका, आप लोग इसको देखिए बार बार, ठीक है।
देखिए, निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। उत्तर प्रदेश देश की सबसे अधिक जनसंख्या वाला प्रदेश बना हुआ है, ठीक है, 2011 की जनगणना आंकड़ों के अनुसार। बिहार, पश्चिम बंगाल तथा महाराष्ट्र क्रमशः अवरोही क्रम में नीचे, उसके नीचे हैं, ठीक है। कथन और कारण कौन सा सही है बताइए। आपका कथन सही है, कारण गलत है। आप लोग इसका थर्ड आंसर है। देखिए ऐसे लग रहा है कि आईएएस का क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो देख रहे हैं किस तरीके से क्वेश्चन का लेवल बढ़ाता जा रहा है ये, ठीक है। उत्तर प्रदेश के पश्चात निम्नलिखित में से किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? उत्तर प्रदेश के पश्चात निम्न में से किस राज्य की जनसंख्या सर्वाधिक है? उत्तर प्रदेश के पश्चात पूछ रहा है, तो अभी जस्ट बताया था महाराष्ट्र का, ठीक है। निम्नलिखित राज्यों का सही अवरोही क्रम उनकी जनसंख्या 2011 के अनुसार है, ठीक है। ये आपका होगा उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल, ठीक है। भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनकी जनसंख्या आकार के अवरोही क्रम व्यवस्थित कीजिए तथा अधोलिखित कूट से सही उत्तर चुनिए, ठीक है। तो बताइए इसमें से जो उनकी जनसंख्या आकार के आधार पे बताइए कौन सा कैसे है। तो बताया पहला उत्तर प्रदेश, दूसरा तो महाराष्ट्र, आपका तीन हो गया पहले, ठीक है। इसके बाद कौन सा, बिहार। देखिए इसका आंसर आप लोग यहाँ से दे सकते हैं। देखिए महाराष्ट्र पहले आ गया, बिहार पहले आ गया, फिर आपका कौन सा हो जाएगा पश्चिम बंगाल, फिर आंध्र प्रदेश। देखिए दोनों है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा कौन सा, ठीक। 2011 की जनसंख्या के अनंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत का द्वितीय सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा? द्वितीय सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य, देखिए बार बार क्वेश्चन रिपीट कर रहा है, महाराष्ट्र। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार भारत का, बिहार भारत का बड़ा जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? तीसरा, पहला उत्तर प्रदेश, दूसरा महाराष्ट्र और तीसरा बिहार। क्या बोल रहा है यहाँ पे? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या का, ठीक है, बिहार राज्य में निवास करती है, बताइए कितना? टोटल 9%। भारत की एक तिहाई से अधिक जनसंख्या जिन राज्यों में संकेंद्रित है वे हैं, तो इसका पहला ही आंसर उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और बिहार, ठीक है।
इसमें क्या पूछ रहा है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से जनसंख्या दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? सबसे छोटा राज्य कौन सा है बताइए। इन चारों में से सबसे छोटा राज्य कौन सा होगा? तो आपका उड़ीसा होगा जनसंख्या की दृष्टि से। निम्नलिखित राज्यों में से किस एक राज्य की जनसंख्या नवीनतम जनसंख्या के अनुसार सबसे कम है? कौन सा है? तो इसका कर्नाटक होगा। ठीक है, चलिए आगे देखें। वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर निम्न राज्यों संघीय क्षेत्रों को उनकी जनसंख्या के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इसका आंसर होगा आपका थर्ड पुडुचेरी, मिजोरम और चंडीगढ़, सिक्किम। ठीक है, तो फ्रेंड इस तरीके से हम लोग अभी आपका 60 क्वेश्चन का एक क्विक रिवीजन सीरीज हम लोग चलाएं, जो कि आने वाले तत्कालीन जितने भी एग्जाम है उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट बन जाता है। ठीक है, तो चलिए आप लोग इसको अच्छा से कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं फिर दूसरे सेट में।